तो ऑपरेशन जितना <laughs> तरह का कर लें, ये सरकार डेड हो चुका है, NDA का सरकार आ चुका है, होना जाना कुछ नहीं है।
जी। हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
भाजपा के सारे के सारे विधायक अनुशासित हैं। कि मैं रोहिणी जी का बहुत सम्मान करता हूं, वो एक ऐसी बेटी है जिसने अपने पिता की जान को बचाने के लिए अपना किडनी दान देने का काम किया है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, राजनीति के बारे में कहा जाता है कि राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है और आपको मालूम है कि अभी सबकी निगाहें 12 तारीख पर टिकी हुई हैं और जनाब कहा तो ये भी जा रहा है कि 12 तारीख को बिहार में एक बार फिर से खेला हो सकता है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे BJP के दिग्गज नेता ऋतुराज सिन्हा जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तो ऋतुराज सिन्हा जी से हमारी मुलाकात काफी वक्त बाद हो रही है, यानी कि अब बिहार में अब महागठबंधन नहीं बल्कि NDA की सरकार है। तो सबसे पहले खूब बधाई आपको।
धन्यवाद, बिहार वासियों को धन्यवाद।
अच्छा, तो हम ये भी जानना चाहेंगे ऋतुराज सिन्हा जी की चर्चाएं बहुत हो रही हैं, महागठबंधन वाले लगातार चीख चीख कर कह रहे हैं कि अब NDA डर गई है, साफ कह रहे हैं कि बहुमत टेस्ट यानी कि फ्लोर टेस्ट में मतलब कुछ हो जाएगा, खेल हो जाएगा, तो वाकई में मतलब गिर जाएगी क्या नीतीश सरकार?
देखिए, ये जो 28 तारीख को जब सरकार में बदल हुई, Nitish Kumar जी ने अपना रेजिग्नेशन दिया, उस दिन भी बहुत दो दिन से चर्चा चल रही थी कि खेला हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल जी।
तो अभी फिर वही माहौल ये लोग निर्माण करने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म।
होना जाना कुछ नहीं है।
अच्छा।
भाजपा के सारे के सारे विधायक अनुशासित हैं, सारे अपने समय पे पहुंचकर 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट पास कराएंगे।
हम्म। फ्लोर टेस्ट पास कर जाएंगे।
और बची बात Nitish Kumar जी, वो भी एक व्यवस्थित पार्टी है और उसके विधायक भी आज सब Patna पहुंच ही रहे हैं जैसी सूचना आ रही है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो कुल मिला के 12 तारीख को कुछ होना नहीं है।
हम्म।
NDA की सरकार पे एक फॉर्मल मोहर लगनी है और आवश्यक बात यह है कि 12 तारीख के बाद सरकार को अच्छे से काम करना शुरू करना है बिहार की जनता के लिए, जो कि राजद के साथ रहकर नीतीश जी नहीं कर पा रहे थे।
हम्म, जी। नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, ये बातें ऋतुराज सिन्हा कह रहे हैं, लेकिन हमें ये भी समझना होगा कि लगातार महागठबंधन वाले कह रहे हैं कि आप लोग के कई सारे ऐसे विधायक हैं जिनका मन डोल रहा है। कई सारे तो ये भी कह रहे हैं, सम्राट चौधरी ने भी एक बयान दिया है कि RJD ने हॉर्स ट्रेडिंग का प्रयास शुरू कर दिया है। क्या वाकई में विधायक टूटने जा रहे हैं BJP के?
आप एक बात बताइए, मैं आपसे एक प्रैक्टिकल तरह से पूछता हूं, आपके दर्शकों को ज्यादा समझ में आता है।
जी। हम्म, हम्म।
हर एक विधायक इस बात को जानता है कि मोदी जी के नाम का कितना वोट उसके क्षेत्र में है।
हम्म। हम्म।
इस परिस्थिति और माहौल में राम भगवान के मंदिर के निर्माण के बाद, मोदी गारंटी के बाद, विकसित भारत के संकल्प के बाद कौन सा विधायक ये रिस्क लेना चाहेगा कि मोदी जी के वोटर को अपने क्षेत्र में नाराज करे?
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एकदम तथ्यहीन बात है।
बिल्कुल हम्म। हम्म।
मैं ये कह रहा हूं आपसे कि Nitish Kumar जी पूरा मन बना के आए हैं और मैं तो इस बात से मजा ले रहा हूं कि आपने इसको महागठबंधन कहा।
हम्म। हम्म।
आप पत्रकार लोग भी अब इंडी अलायंस नहीं कह रहे हैं।
हम्म। जी।
मैं तो यही देख रहा हूं कुछ दिनों से कि इंडी अलायंस की आपको चर्चा नहीं हो रही, तितर बितर हो गया इंडी अलायंस, क्या हुआ, खत्म।
हम्म। हम्म। तो ये एक सवाल है, ठीक है, सवाल तो ये भी है कि वहां पर हमने देखा कि कांग्रेस भी एक ऑपरेशन में लगी हुई है, RJD भी ऑपरेशन में लगा हुआ है, यानी कि ऑपरेशन लालटेन भी काम कर रहा है, उसका इलाज कुछ सोचा है BJP ने?
चलिए देखिए, अभी ऑपरेशन जितना कर लें, इनका जो सरकार है वो डेड है, है ना।
जी। हम्म। सरकार डेड है।
तो ऑपरेशन जितना <laughs> तरह का कर लें, ये सरकार डेड हो चुका है, NDA का सरकार आ चुका है।
जी। हम्म। जी। हम्म।
बची बात कांग्रेस की, राहुल गांधी जी के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि वो अपने यात्रा पे निकले हैं जिसका नाम है भारत जोड़ो यात्रा, पर काम क्या कर रहे हैं?
हम्म। हम्म। जी।
काम ये कर रहे हैं कि उनके जो है सीएम ऑफ कर्नाटक दिल्ली में आके नॉर्थ और साउथ के डिवाइड, उत्तर भारत दक्षिण भारत के बीच में भेद पैदा करने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म,
वो राम मंदिर के निमंत्रण को ठुकराकर तुष्टीकरण, समाज को बांटने का प्रयास कर रहे हैं।
हम्म। जी।
राहुल गांधी जी रोज कास्ट सेंसस की जो बात करते हैं वो हिंदू समाज को बांटने की बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो उनके यात्रा का नाम है भारत जोड़ो, पर हरकत सब है भारत तोड़ो।
जी। अच्छा, आपको याद दिला दें कि Tejashwi Yadav ने भी एक बड़ा बयान दिया है। जिस दिन तख्ता पलट हुआ उसी दिन Tejashwi Yadav सामने आते हैं और साफ कहते हैं कि मेरा नाम Tejashwi Yadav है और मैंने भी कमिटमेंट कर दी है कि बिहार में खेला बाकी है। ऋतुराज सिन्हा क्या जवाब देंगे?
Tejashwi Yadav जी,
आप भी कोई कमिटमेंट कर देंगे कैमरे के सामने?
देखिए, मेरा ये मानना है कि Tejashwi Yadav जी को अगर कोई कमिटमेंट दिखानी चाहिए थी तो जब वो इतने लंबे समय तक सरकार में रहे और सरकार को नियंत्रित कर रहे थे, डिप्टी सीएम भले हो, उनके ज्यादा विधायक थे, सरकार कौन चला रहा था, क्या निर्णय हो रहे थे, सब तेजस्वी जी के हाथ में था।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा, बड़ी बात कह रहे हैं आप।
लेकिन फिर भी तेजस्वी जी ने जो अपनी कमिटमेंट की थी, क्या उन कमिटमेंट्स को पूरा किया?
जी। हम्म। कह रहे हैं सत्रह महीना भारी पड़ गया है।
सीधी सी बात है कि तेजस्वी जी जब सरकार में थे तो कमिटमेंट पूरी नहीं की, अब सरकार से बाहर आके कमिटमेंट कमिटमेंट कर रहे।
हम्म। Rohini Acharya भी लगातार काफी भड़ास निकालती ही रहती हैं।
देखिए, Rohini Acharya जी के ऊपर मेरी कोई टिप्पणी नहीं है।
हम्म।
मैं, मे, मेरी मेरी Rohini Acharya जी पे कोई टिप्पणी नहीं है।
धनाधन तीन ट्वीट भी किया होगा, याद होगा आपको। हम्म।
Rohini Acharya जी जनप्रतिनिधि नहीं है, वो एक्टिव रूप से राजनीति के क्षेत्र में बिहार में डीपली इन्वॉल्व नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं तो ये कहूंगा कि मैं रोहिणी जी का बहुत सम्मान करता हूं।
हम्म, हम्म।
वो एक ऐसी बेटी है जिसने अपने पिता की जान को बचाने के लिए अपना किडनी दान देने का काम किया है।
जी। हम्म, हम्म।
वो एक ऐसी बेटी है जिसपे हर एक बिहार के परिवार को गर्व है और उनकी राजनीतिक विषयों पे मैं,
हम्म। जी। BJP को भी गर्व है Rohini Acharya पर।
मुझे ये लगता है कि अगर किसी के परिवार में कोई ऐसी बेटी है जो अपने किडनी का दान करती है अपने पिता की जान की रक्षा करने के लिए, तो वो समाज में एक बेहतर उदाहरण पेश करती है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म।
ऐसी बेटी पे हम सबको
हम्म।
पार्टी लाइन और जात का इसमें कोई लेना देना नहीं है, हम सबको ऐसी बेटियों पर गर्व है।
हम्म, हम्म। गर्व है। एक आखिरी सवाल, बारह तारीख को खेला तो नहीं होगा, साबित कर देंगे बहुमत, पास हो जाएंगे मुख्यमंत्री जी?
12 तारीख को बहुमत भी होगा, 12 तारीख के बाद शपथ ग्रहण भी होगा, नए मंत्री आएंगे और मोदी जी के साथ मिलकर सरपट बिहार में लोकसभा चुनाव के बाद विकास हो, इसकी योजना बनेगी।
जी। हम्म, हम्म। आएंगे भी, शपथ भी लेंगे। जी। हम्म। हम्म। चलिए, तो सुना आपने क्या कुछ कहा है ऋतुराज सिन्हा जी ने। देखिए, बड़ी बड़ी बातें कह दी हैं और खूब सारे इशारे भी दे दिए हैं। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।